कैसे हैं आप सब? और next topic atomic mass and molecular mass है ना जी? परमाणु द्रव्यमान और आणविक द्रव्यमान। ये परमाणु द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान अलग अलग है, दोनों का अलग अलग परिभाषा दूँगा, है ना? तो एक्चुअली मैं आपको ये बता दूँ कि इसके हम लोग पहले क्या पढ़ते हैं, इसके पहले हम लोग पढ़ते हैं डाल्टन के जो नियम है है ना, वो डाल्टन के नियम आप लोग देखना चाहते हैं तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा उसका लिंक, है ना, लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग डाल्टन का परमाणु सिद्धांत में आप लोग चले जाएँगे, ठीक है। तो आगे के टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं परमाणु द्रव्यमान। तो ये परमाणु द्रव्यमान है क्या? तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि बहुत सारे तत्व होते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन होता है, हीलियम होता है, लिथियम होता है ना। तो सब तत्वों का परमाणु संख्या होती है, जैसे हाइड्रोजन का एक है, हीलियम का दो है, लिथियम का तीन है, बेरिलियम का चार है, बोरान का पाँच है, कार्बन का छः, नाइट्रोजन, ऐसे बहुत सारे हैं, ठीक है। तो उन सब में होता है इलेक्ट्रॉन और होता है प्रोट्रॉन और होता है न्यूट्रॉन, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि द्रव्यमान क्या है, परमाणु द्रव्यमान क्या है। एक्चुअली में जो प्रोट्रॉन है और न्यूट्रॉन है, उन दोनों का योग योग होता है, वही द्रव्यमान कहलाता है। हम लोग पढ़ चुके हैं पिछले क्लासेस में, है ना। सो आज के जो टॉपिक है उसी के ऊपर है, उसका डिटेल्स थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है, लेकिन बात तो वही है ना। चलिए, तो हम लोग क्या करते थे पहले कि कार्बन परमा हाइड्रोजन परमाणु को अपेक्षित मानते थे, अपेक्षित मानते थे हाइड्रोजन, ठीक है। लेकिन ना जब हम लोग उच्च क्लास में चलते जाएँगे तो यहाँ पर आपको कार्बन मिलेगा, है ना। तो कार्बन के परमाणु के भाग को मेन, ठीक है, उसके आधार पर ही हमको बताना है परमाणु द्रव्यमान क्या है। तो किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान, किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है, जैसे कि मान जाए हीलियम का परमाणु द्रव्यमान कोई आएगा मान जाए, तो किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है जो यह दर्शाता है कि, ठीक है, यह दर्शाता है कि उसके एक परमाणु का, कितने परमाणु का, एक मान जाइए हमारे पास हाइड्रोजन है, लिथियम है मान लो जाए, तो इस लिथियम का हमको निकालना है परमाणु द्रव्यमान। क्या निकालना है? परमाणु द्रव्यमान। तो पर किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है जो कि यह दर्शाता है कि उसके एक परमाणु का औसत द्रव्यमान, इसके ये लिथियम के एक परमाणु का, कितने परमाणु का, एक परमाणु का, है ना, एक परमाणु का औसत द्रव्यमान है। इनका जो औसत द्रव्यमान निकालेंगे, है ना, वो औसत द्रव्यमान है वो कार्बन परमाणु के, कौन से परमाणु के, कार्बन। तुलना हमको किससे करना है? कार्बन के परमाणु से। देखिए पिछले क्लास में हम लोग हाइड्रोजन के हाइड्रोजन से तुलना करते थे, ठीक है। एक्चुअली में आपने को क्या करना है, कार्बन से तुलना करना है। तो किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है, वह संख्या है जो यह दर्शाता है कि उसके एक परमाणु का, इसके ये जो जिस तत्व के बारे में बात कर रहे हैं उसके एक परमाणु का औसत द्रव्यमान, इसका इसके परमाणु लिखे, बहुत सारे परमाणु हैं, उस परमाणु का क्या निकालेंगे हम लोग, औसत द्रव्यमान निकालेंगे। तो उसका औसत द्रव्यमान है वह कार्बन परमाणु के, कौन से परमाणु के, कार्बन परमाणु के एक बटा बारहवें भाग से कितना गुना भारी है, कौन दर्शाता है? परमाणु द्रव्यमान दर्शाता है कि वहाँ की कार्बन परमाणु इस कार्बन परमाणु के एक बटा बारह भाग से कितना गुना भारी है। अब मान लो देख लेते हैं, मान जाए हाइड्रोजन का, ठीक है, हाइड्रोजन का देख लेते हैं, मान लो जाए हाइड्रोजन का आपेक्षिक द्रव्यमान मान लीजिए देखते हैं हम लोग, है ना। जैसे कि हाइड्रोजन का हम लोग बहुत पहले पढ़ चुके हैं, एक ही होता है, एक ही होता है, लेकिन एक्चुअली में हम लोग एक पढ़ते हुए हमारे सुविधा के लिए है ना, किसके लिए? अब वो हमारे सुविधा के लिए है। लेकिन हम लोग कहें तो यह जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन है ना, है ना, उसका होता है one point zero zero eight A M U, है ना, Atomic Mass यूनिट। तो हाइड्रोजन का आपेक्षिक परमाणु द्रव्यमान है ना, जो आपेक्षिक परमाणु आपेक्षिक है ना, आपेक्षिक परमाणु द्रव्यमान है, अपेक्षित किए हैं कार्बन परमाणु से या किसी भी परमाणु से ऐसे, ठीक है। तो हाइड्रोजन का अपेक्षिक परमाणु द्रव परमाणु द्रव्यमान है वह हम one point zero zero eight A M U है, ठीक है। तो इसका तात्पर्य यह है कि हाइड्रोजन, तो इसका तात्पर्य यह है कि हाइड्रोजन तत्व का परमाणु, जो हाइड्रोजन, यहाँ पर मैं बात रहा हूँ तत्व के बारे में बात कर रहे थे हम लोग ना, तो हाइड्रोजन एक तत्व है एक प्रकार से। तो इसका तात्पर्य यह है कि हाइड्रोजन तत्व का जो परमाणु है वह कार्बन के एक परमाणु, कार्बन के एक परमाणु के बारह भाग से कितना गुना बड़ा है, one point zero zero eight गुना भारी है, बड़ा नहीं भारी है, ठीक है। इसका तात्पर्य यही है, है ना। तो परिभाषा देख लीजिए, बार बार पढ़िए तब क्लियर हो जाएगा परिभाषा, ठीक है। तो परमाणु द्रव्यमान के अंतर्गत हम लोग पढ़ते हैं ग्राम परमाणु द्रव्यमान। क्या पढ़ते हैं? ग्राम परमाणु द्रव्यमान, है ना। तो ये परिभाषा क्या है उसको देखना। चलिए, तो ग्राम परमाणु द्रव्यमान क्या है? तो एक्चुअली में जो परमाणु द्रव्यमान हम लोग को पढ़े हैं वही परमाणु द्रव्यमान से तात्पर्य इसी से जुड़ेगा, ठीक है। वही है, मतलब एक क्या हो सकता है देखिए, तो किसी तत्व का ग्राम परमाणु द्रव्यमान, हम पढ़ क्या पढ़ रहे हैं, ग्राम परमाणु द्रव्यमान। तो किसी तत्व का ग्राम परमाणु द्रव्यमान उसका ग्राम में दर्शाया गया। मान लो जाए हमारे पास परमाणु द्रव्यमान है, हम्म, कितना लिखते हैं परमाणु द्रव्यमान, टू ले, चल ठीक है इलेवन ले लेते हैं, चल कोई बात नहीं, है ना। ऐसे इलेवन तो किसी का होता नहीं है, किसका ले हम लोग सोडियम का लेते हैं, सोडियम का कितना होता है ग्यारह दूनी बाईस और एक होता है तेईस, चल तेईस ही तेईस ले लेते हैं, ठीक है, तेईस ले लेते हैं ना। तो किसी तत्व का ग्राम परमाणु द्रव्यमान उसका ग्राम में दर्शाया गया वह द्रव्यमान है जो कि संख्यात्मक रूप से परमाणु द्रव्यमान के बराबर है। मतलब मान जाए इसका परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान तेईस है, कितना है तेईस है, तो उसमें एम यू तेईस है मान जाए, है ना। मान एक तत्व है, कोई भी तत्व है, इस तत्व का परमाणु द्रव्यमान कितना है तेईस ए एम यू है, ठीक है, ये यूनिट है उसका, है ना। तो तेईस एम यू है, तो अगर तेईस को हम लोग ए एम यू में न दर्शा कर उसको हम लोग दर्शाएंगे तेईस ग्राम में, मान लीजिए किसमें दर्शाते हैं तेईस ग्राम में, तेईस ग्राम में दर्शाते हैं। तो जो ये तेईस क्या था? परमाणु द्रव्यमान था। अब ये ग्राम में दर्शा दिए तो ये क्या हो गया? ग्राम परमाणु द्रव्यमान हो गया। बस और कुछ नहीं है, यही को समझना है अपने को, ठीक है। बहुत गर्मी आ रही है इधर, चलिए ओके। तो किसी तत्व का ग्राम परमाणु द्रव्यमान उसका ग्राम में दर्शाया गया वह द्रव्यमान होता है, है ना। तो मान जाइए ये कोई तत्व है, कोई तत्व का ये इसको लेते हैं, ये ये कोई तत्व है, इस तत्व का जो ग्राम परमाणु द्रव्यमान है, ग्राम परमाणु द्रव्यमान है, उसका ग्राम में दर्शाया हुआ, किसमें दर्शाया हुआ? ग्राम में दर्शाया हुआ वह द्रव्यमान होता है जो कि संख्यात्मक रूप से परमाणु द्रव्यमान के परमाणु द्रव्यमान यहाँ पर देख रहे हो आप लोग, परमाणु द्रव्यमान ये क्या है? परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान के बराबर होता है, इसे ग्राम परमाणु भी कहते हैं। मतलब ना किसी भी तत्व का जो ग्राम परमाणु द्रव्यमान है उसका किस में दर्शाया हुआ? ग्राम में दर्शाया गया वह द्रव्यमान होता है जो कि संख्यात्मक रूप से परमाणु द्रव्यमान के बराबर ही होती है, परमाणु द्रव्यमान के बराबर ही होती है। यह है ग्राम परमाणु द्रव्यमान। एग्जाम्पल दे लेते हैं हम लोग, एग्जाम्पल देते हैं, यदि यदि ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान, यदि ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान 16 है, ए एम यू सोलह है, ठीक है, तो ग्राम परमाणु द्रव्यमान, तो ग्राम परमाणु द्रव्यमान कितना होगा? 16 ग्राम हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 16 ग्राम। तो ये हो गया ग्राम परमाणु द्रव्यमान। चलिए तो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है आणविक द्रव्यमान। अब जो ग्राम परमाणु द्रव्यमान है उसके पहले हम लोग पढ़े हैं परमाणु द्रव्यमान। तो एक्चुअली मैंने पुस्तक में बहुत सारे अलग अलग परिभाषा दिए जाते हैं, लेकिन आपको सहूलियत के लिए मैं जो परमाणु द्रव्यमान का परिभाषा है ना उसी परिभाषा में इसको कनेक्ट कर रहा हूँ, किसको? आणविक द्रव्यमान को, है ना। तो आणविक द्रव्यमान को देखिए, और आप तो जल्दी बोर ही हो जाते हो, तो बोर हो जाते हो इसके लिए थोड़ा सा मुझे बताना पड़ता है। सो वन शायरी है ना, ज़्यादा ध्यान से मत सुनना, बस अपने मूड को फ्रेश करिएगा मस्त। इसके लिए मैं सुना रहा हूँ कि आँखों में पानी रखो, आँखों में पानी रखो और होंठों में चिंगारी रखो, आँखों में पानी रखो और होंठों में चिंगारी रखो, अगर जीना है इस दुनिया में तो तरकीबें बहुत सारी रखो। और पत्थर रास्ते के पत्थर ही हैं, और रास्ते के पत्थर ही हैं मंजिलें, रास्ते कह रही है कि सफ़र जारी रखो। ठीक है, तो आगे चलते हैं फिर हम लोग आणविक द्रव्यमान में, है ना। तो किसी पदार्थ का आणविक द्रव्य, अच्छा उसमें परिभाषा क्या बताया था, किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है। बस आपको क्या करना है, किसी पदार्थ का लिख देना है। ठीक है, क्या लिख देना है अपने को, किसी पदार्थ। ये हम लोग पॉइंट पढ़ रहे हैं किसका, आणविक द्रव्यमान का। कौन से द्रव्यमान का, आणविक द्रव्यमान का, है ना। तो किसी पदार्थ का आणविक द्रव्यमान वह संख्या है जो यह दर्शाता है कि उसका एक अणु, वहाँ पर कितने लिखे थे, एक परमाणु लिखे थे, है ना, एक परमाणु लिखे थे ना। तो किसी पदार्थ का आणविक द्रव्यमान वह दर संख्या है जो कि यह दर्शाता है कि उसका एक अणु कार्बन परमाणु के एक बटा बारहवें भाग के द्रव्यमान के सापेक्ष, द्रव्यमान के सापेक्ष, है ना, ये कह सकते हैं सापेक्ष ना लिखकर एक दशमलव, हाँ, सॉरी, एक बटा बारहवें भाग के द्रव्यमान से कितना गुना भारी है। मैं सापेक्ष बोल रहा था, एक दूसरी परिभाषा बोल रहा था, ये नॉर्मल परिभाषा लिख दिया हूँ मैं, ठीक है, इससे ज़्यादा बेटर रहेगा। तो किसी पदार्थ का आणविक द्रव्यमान वह संख्या है जो कि यह दर्शाता है कि उसका एक अणु कार्बन परमाणु के एक बटा बारहवें भाग के द्रव्यमान से कितना गुना भारी है, है ना। अब उदाहरण देखें तो उदाहरण में हम लोग किसका देख लेते हैं, मान लो जाए आणविक द्रव्यमान में H two O, H two O मतलब क्या होता है, जल। तो जल का जो आणविक द्रव्यमान है वो मान जाए हाइड्रोजन का एक, है ना, गुणित दो प्लस सोलह अट्ठारह, कितना हो गया अट्ठारह। तो हाइड्रोजन का आणविक द्रव्यमान कितना हो गया अट्ठारह है, अर्थात उसका जो एक अणु है, उसका कितना अणु है, एक अणु है, वो एक अणु, एक अणु है उसका, इसका जल का एक अणु है, वहाँ कार्बन परमाणु के, कार्बन परमाणु के कितने भाग, एक बटा बारहवें भाग के द्रव्यमान से, एक बटा बारह भाग के किससे, द्रव्यमान से, एक बटा बारह भाग के द्रव्यमान से अट्ठारह गुना भारी है। क्लियर हो गया, अट्ठारह गुना भारी है, इसका मतलब हुआ है, इस यही परिभाषा क्लियर करें, ठीक है, ओके। अब ये तो हो गया उदाहरण दे लेना आप लोग, ठीक है, यहाँ पर उदाहरण दे देना, किसको उदाहरण दे देना, एच टू ओ का। अब मान लो हमको निकालना है आणविक द्रव्यमान, क्या निकालना है, आणविक द्रव्यमान, तब क्या करेंगे, तो आप सोच रहे हैं ग्राफ पेपर में दिखा रहे हैं, मतलब क्या है, ग्राफ बनाएंगे नहीं, है ना। तो मेरे पास ग्राफ पेपर ही मिला, बहुत ढूंढा, है ना, तो मैं आपको बता देता हूँ कि आणविक द्रव्यमान की गणना कैसे करते हैं, है ना। तो आणविक द्रव्यमान की गणना करने के लिए मान जाए कोई तत्व लेते हैं हम लोग, जैसे कि लेते हैं तत्व कैल्शियम लेते हैं। अच्छा, इसको हम लोग यौगिक बनाएंगे तो क्या बनाएगा, ये कैल्शियम कार्बोनेट बनाएगा। क्या बनाएगा ये, कैल्शियम कार्बोनेट। तो इसका आणविक द्रव्यमान निकालेंगे, है ना। आणविक द्रव्यमान कैसे लिखेंगे, कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान कितना निकलता है, आणविक द्रव्यमान निकालना है अपने को, तो कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान कितना निकलता है भाई, कैल्शियम का होता है परमाणु क्रमांक बीस, कितना होता है बीस, तो उसका परमाणु द्रव्यमान कितना निकलेगा, चालीस। उसी तरह, ठीक है, ये कार्बन, कार्बन का कितना होता है, परमाणु क्रमांक कितना होता है, छः होता है, कितना होता है, छः, और छः होता है तो इसका द्रव्यमान कितना होगा, परमाणु द्रव्यमान कितना होगा, बारह, ठीक है। और बच्चा कौन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का परमाणु संख्या कितना है, परमाणु संख्या है आठ, है ना, और इसका जो द्रव्यमान संख्या कितना निकलेगा, सोलह, कितना निकलेगा, सोलह, और कितना गुना है, तीन से गुना है ना ये, ठीक है। तो ये हो गया चालीस और ये बारह और ये है सोलह दूना बत्तीस, सोलह तो कितना हो गया, अड़तालीस, ठीक है, कितना हो गया? अड़तालीस, है ना। अभी हो गया आठ दो दस, चार चार आठ, यहाँ ऊपर एक गया ना, चार चार आठ दो दस, ये सौ, सौ निकला यहाँ पर, यू, यू से प्रदर्शित करते हैं ना इसको, ठीक है। इस तरह से निकालना आ जाएगा, आणविक द्रव्यमान निकालना आ जाएगा। तो आप हो सके तो किसी का निकाल के दिखाइए मुझे आणविक द्रव्यमान, है ना। जैसे कि कार्बन का निकालिए, कार्बन डाइऑक्साइड का निकालिए, तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो जाता है? कार्बन का होता है बारह, कितना होता है? बारह, प्लस ऑक्सीजन का कितना होता है? सोलह, गुणित कितना है? दो, सोलह दूने बत्तीस, और बत्तीस और बत्तीस और बारह कितना हो गया? चौवालीस। ये कार्बन डाइऑक्साइड का निकल गया। आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान निकालना आ जाएगा ना, ठीक है। तो ये नॉर्मल आपकी विधि है, ठीक है। चलिए तो ग्राम आणविक द्रव्यमान में चलते हैं हम लोग। ये आणविक द्रव्यमान पढ़ चुके हैं ना, तो ग्राम आणविक द्रव्यमान, जैसे हम लोग परमाणु द्रव्यमान पढ़े हैं जी, है ना, तो उसके बाद क्या पढ़ेंगे? ग्राम परमाणु द्रव्यमान पढ़े। उसी तरह हम लोग अगर यहाँ पर पढ़ रहे हैं आणविक द्रव्यमान तो ग्राम आणविक द्रव्यमान पढ़ेंगे। तो किसी यौगिक का ग्रामों में प्रदर्शित वहाँ द्रव्यमान जो कि संख्यात्मक रूप से बहुत सारे ऐसे परिभाषा आते हैं, ठीक है, लेकिन मैं इसको सरल करके बता देता हूँ आपको इस परिभाषा को कि ग्राम, ग्राम आणविक द्रव्यमान क्या है, है ना। तो किसी यौगिक का ग्राम आणविक द्रव्यमान, देखिए हम लोग ग्राम परमाणु द्रव्यमान में तत्व का यूज़ किए थे, तत्व की जगह क्या लिखना है? यौगिक लिखना है। तो किसी यौगिक का ग्राम आणविक, आणविक द्रव्यमान, ठीक है, किसी यौगिक का, किसी यौगिक का, है ना, यौगिक के लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं ना, तो ये जो ग्राम आणविक द्रव्यमान है, तो किसी यौगिक का ग्राम आणविक, यहाँ पर और लिख दिया, द्रव्यमान लिख दिया, यहाँ पर छोड़ दिया मैं, किसी यौगिक का ग्राम आणविक द्रव्यमान उसका ग्रामों में प्रदर्शित वह द्रव्यमान होता है जो कि संख्यात्मक रूप से आणविक द्रव्यमान के बराबर ही होता है। मान जाए कार्बन डाइऑक्साइड है, उसका, उसका हम लोग निकालते हैं आणविक द्रव्यमान, ठीक है, तो चौवालीस एटमॉस्फेयर एट एम ए एम यू, तो उसका जो, उसका जो ग्राम आणविक द्रव्यमान वो क्या होएगा? चौवालीस जी ग्राम हो जाएगा, ठीक है, ओके। यहाँ पर इसको ए एम यू से पढ़ते हैं, इसको ग्राम पढ़ करते हैं। तो इस तरह से हमारे ग्राम आणविक द्रव्यमान, ग्राम अणु निकालना, ये सब आपको आ गया होगा, ठीक है। चलिए तो इससे संबंध, चलिए इससे संबंधित हम लोग कुछ सवाल देखते हैं, जैसे कि four point nine gram H two S O four में कितने ग्राम अणु हैं, कितने ग्राम अणु हैं, तो उसको कैसे निकालते हैं, इस सवाल को देखिए, है ना। तो मान लो जाए हमारे पास H two S O four, H two S O four है ना, H two S O four, इसका हमको निकालना है, मान लो जाए आणविक द्रव्यमान, क्या निकालना है? आणविक द्रव्यमान, है ना। तो आणविक द्रव्यमान कैसे निकालेंगे इसका, देखिए हाइड्रोजन का कितना होता है, एक होता है ना, तो एक गुनित दो हो जाएगा, प्लस सल, ये अपने पास कौन है, सल्फर है, सल्फर का परमाणु संख्या होता है सोलह और उसका द्रव्यमान संख्या होती है बत्तीस, है ना, तो बत्तीस है ना, प्लस आ, इसका होता है ऑक्सीजन का सोलह, अच्छा H two S O four होता है जी इसमें, है ना, H two S O four, तो ये सोलह ये हो गया अठारह ऑक्सीजन का सोलह और किससे गुना है, चार से गुना है, तो हो जाएगा दो प्लस बत्तीस प्लस सोलह चौक सोलह चौक कितना हो जाएगा, ये सोलह चौक हो जाएगा चौंसठ, है ना, तो ये चौंसठ और ये दो, ये दो इधर नहीं आएगा जी, ये चौंसठ, चार चार आठ और ये हो जाएगा छः सात आठ नौ, अंठानबे, है ना, इसको यूज़ प्रेस करते हैं। तो ये निकल गया एच टू एस फोर का आणविक द्रव्यमान। हमको क्या निकालना है, अणु, कितने ग्राम अणु होते हैं। ग्राम अणु का मतलब क्या कहते हैं, देखिए ग्राम अणु का मतलब क्या होता है, ग्राम आणविक द्रव्यमान। हमको क्या निकालना है, ज्ञान आणविक, ग्राम आणविक द्रव्यमान, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्राम अणु। बात समझ आ रही है, है ना। तो अपने क्या करना है कि ये यहाँ पर निकल गया ना, अब हमको निकालना है, कितने का निकालना है, सवाल कितना था, सवाल यहाँ पर था four point nine gram H two S four में कितने ग्राम अणु हैं, ठीक है, ग्राम अणु निकालते हैं। तो ये तो पहले आणविक द्रव्यमान निकालें किसका, एच टू एस फोर का। अब आणविक द्रव्यमान निकालने के बाद हमको क्या करना है कि अच्छा ये तो हम लोग जान गए कि क्या होता है कि H two S O four, H two S O four का आ, ग्राम आणविक द्रव्यमान कितना निकला अपने पास, सॉरी आणविक द्रव्यमान कितना निकला, अंठानबे, आणविक आणविक भार कितना निकल गया, अंठानबे, तो उसका ग्राम अनुभार कितना हो जाएगा बताओ तो मुझे, हो जाएगा अंठानबे ग्राम, ये यूनिट मेथड नहीं। तो हम लोग जानते थे कि हम, मैंने बता दिया है कि ग्राम आणविक द्रव्यमान है वह आणविक द्रव्यमान के बराबर ही होता है एक्चुअली में, ठीक है। अब उसमें अणु की संख्या निकालना है अपने को, ठीक है, कितने अणु की संख्या निकालना है अपने को, फोर पॉइंट नाइन, ऊपर प्रश्न देख लीजिएगा, ठीक है, four point nine H two S O four की संख्या निकालना है, ठीक है, उसका मान निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, तो मान लो जाए हमारे पास कितना ग्राम प्राप्त हुआ है, ये नाइन्टी एट यूनिट है ना, ये प्राप्त हुआ है अपने को, तो इसका ग्राम अणु कितना हो गया नाइन्टी, अच्छा नाइन्टी नाइन क्यों लिख दिया इसको, नाइन्टी एट है, है ना, नाइन्टी एट। तो यहाँ पर क्या हो रहा है अपने को कि four point nine H two S four का अगर निकालना है तो हमको क्या करना पड़ेगा कि वन अपान नाइन्टी एट, ठीक है, वन अपान नाइन्टी एट, ये वन अपान नाइन्टी एट कहाँ से आया, क्योंकि एक बटा बारह भाग का हम लोग जानते हैं ना, ठीक है, एक बटा कितने भाग हो जाते हैं, बारह भाग, तो उसको बारह भाग संबंधित है ये, है ना, तो वन पॉइंट नाइन एट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और इसको हम लोग गुना करेंगे किससे, जितने का निकालना है उतने का, ठीक है, तो फोर पॉइंट नाइन है ना, तो इससे कहाँ से आया ये बता रहा हूँ आपको, अंठानबे gram H two S O four बराबर एक ग्राम मोल होता है, ठीक है, यहाँ से प्राप्त हुआ अपने को।
एक ग्राम का, है ना, ठीक है। तो अपने को क्या निकालना है कि four point nine H two S four into तो वन अपॉन नाइन्टी एट लिखना है यहाँ पर इसको, ठीक है, और उसको गुना कर देना है फोर पॉइंट नाइन से, ठीक है, जितने से निकालना है उतने को, है ना। तो इसे फोर पॉइंट नाइन का अपना निकल जाएगा, कितना निकलेगा अपने यहाँ, अगर इसको हम लोग गुना भाग करेंगे तो नाइन्टी एट को ये निकल जाएगा zero point zero five G M mole, ठीक है। ये सवाल इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देख लीजिए, एक और बता रहा हूँ आपको, जैसे कि हमारे पास है carbon dioxide C O two, C O two के कितना ग्राम, zero point seven two gram अणु का द्रव्यमान ज्ञात करिए, है ना। तो पहले सी ओ टू का आणविक द्रव्यमान कितना निकालेंगे हम लोग, कार्बन का होता है बारह प्लस ऑक्सीजन का होता है सोलह गुणित कितना है दो, तो एक कुल कुल हो जाएगा चौवालीस यूनिट हो जाएगा ये, है ना। ये हो गया आणविक द्रव्यमान निकल गया, और आणविक द्रव्यमान निकल गया मतलब यू में निकल गया मतलब आणविक द्रव्यमान, और आणविक द्रव्यमान है वो किसके बराबर होता है बोला था मैंने, ग्राम आणविक द्रव्यमान, तो चौवालीस ग्राम आणविक द्रव्यमान हो गया, ठीक है। अब एक्चुअली हम लोग एक मोल का लिखना है ये, है ना, एक ग्राम आणविक द्रव्यमान बराबर कितना होता है, एक ग्राम आणविक द्रव्यमान बराबर चौवालीस जी एम हो रहा है, ठीक है। तो सी ओ टू का शून्य दशमलव सेवन टू ग्राम आणविक द्रव्यमान कितना होगा, तो क्या बताया था मैंने, वन अपान जो आया है उसको क्या करना है, नीचे में रखना है, और जिसका निकालना है उसको क्या करना है, बगल से गुना कर देना है। दोनों सवाल को बार बार देखना, वो समझ आ जाएगा आपको, ठीक है। तो ये पॉइंट है one point zero one six gram, ये निकल गया आपका। तो इसका द्रव्यमान, अणु का द्रव्यमान निकालना है, है ना, आणविक द्रव्यमान जी ज़ीरो पॉइंट सेवन टू का आणविक द्रव्यमान निकालना है, तो इतना निकला अपने पास, ठीक है।
Whoa, oh, oh, oh.